ये आप लोग का स्पेशल डिश है यहाँ का। जो भी स्वाद होगा, अब तक का जो भी स्वाद होगा वो टोटली मटन के पाया का होगा। अब इसमें मसाला डाला जा रहा है, थोड़ा सा डाले गोल की, थोड़ा सा डाले नमक, और क्या क्या डालिएगा, white pepper. Hello everyone, स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। और अभी तक हम लोग मोस्टली क्या करते हैं कि नॉनवेज का ही वीडियो बना, बट आज हम लोग एक ऐसे जगह पर आए हैं यहाँ सिर्फ नॉनवेज खाएंगे नहीं, जिस जगह का नाम ही है नॉनवेज। तो फिलहाल हम लोग खड़े हैं एक ब्रांड न्यू से जगह के बाहर जिसका कि नाम है एनवीज और फुल फॉर्म है नॉनवेज। अभी हमारे साथ वहाँ के फाउंडर है अतुल जी। तो ये नाम के पीछे क्या राज है, मतलब नाम में ही नॉनवेज?
बहुत सारा चीज़ सोचे थे लेकिन कुछ समझ में नहीं आया, तो लगा कि चलो नॉनवेज ही रखते हैं बस।
हम्म हाँ हाँ, तो नाम से लग रहा है कि नॉनवेज का बहुत बढ़िया बढ़िया वैरायटीज मिलने वाला है यहाँ, है ना?
एकदम आपके सामने टोटल आइटम का लिस्ट है
अच्छा, तो हम लोग तो आपका जो पाया वाला जो नाम था ना, पाया वाला जो वर्ड था वो देख के रुके हैं यहाँ पे, क्योंकि कुछ लोग कमेंट कर रहे थे कि पाया का पूरा मेकिंग दिखाइए कि पाया कैसे बनता है, शुरू से सारा रेसिपी दिखाइए, सारा पाया का मतलब देखने को मिलेगा।
जी। एकदम एकदम। हम्म हम्म हम्म।
तो मटन में कौन कौन सा वैरायटीज है?
मटन में आपका मटन कीमा कलेजी है जो सबसे बेस्ट आइटम है मेरा।
अच्छा, हाँ हाँ,
मटन का मसाला है, और बाकी तो जहाँ जहाँ जो जो मिलता है वो भी आइटम हम लोग बेचते ही हैं, लेकिन इसमें कीमा कलेजी सबसे बेस्ट आइटम है जी।
और हम्म कीमा कलेजी है। और पाया में कौन कौन वैरायटी है?
पाया में आपका पाया लटपट है, पाया शोरबा, पाया का शोरबा है, और आपका Mutton nihari है जी।
अच्छा, हाँ हाँ, Mutton nihari. तो इन तीनों डिश का मिल जाएगा मेकिंग, हम लोगों को देख लेंगे कैसे बनता है।
जी एकदम एकदम अभी तुरंत।
चलिए, तो आज हम लोग खाने वाले हैं पाया लटपट, पाया का शोरबा और Mutton nihari. और आप बता रहे थे कि कड़कनाथ वगैरह भी लाने वाले हैं, ऑर्डर पे है।
हाँ, कड़कनाथ ऑर्डर पे फोर फोर आवर पहले अगर ऑर्डर आप देते हैं रेडी करवा दिया जाएगा
अच्छा, एक हम लोग रिसेंटली वीडियो बनाए तो उसमें क्या था कि आपको मंगवा के खुद से बनाना है, बट अगर आपको चाहिए कि बना बनाया कहीं से मिल जाए तो आप यहाँ आके कड़कनाथ खा सकते हैं। कंडीशन है कि चार घंटे पहले।
जी। हाँ
तो आपका नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, जिन्हें भी ऑर्डर करना है वो आपके पास आके कंसल्ट कर सकता है।
एकदम। हम्म जी हाँ,
और रेट क्या रहेगा कड़कनाथ का?
तो चौदह सौ रुपये के जी है
चौदह सौ रुपये के जी, मतलब बना बनाया मुर्गा का रेट रहेगा।
जी। जी वो के जी से ही मिलता है और के जी से ही बेचेंगे बना बनाया जी।
अच्छा, चौदह सौ रुपये के जी।
हाँ,
चलिए, तो लोकेशन बता दें अंदर चलने से पहले कि फ़िलहाल हम लोग खड़े हैं कंकड़बाग में, और कंकड़बाग का व्लॉग भी बहुत दिन के बाद आ रहा है। बिल्कुल सामने देखिए वो तंदूरी कुलचा का हम लोग वीडियो बनाए थे, उसी कार्ट के बिल्कुल अपोजिट ये जगह खुला है और हमको लगता है एक दो महीना पुराना है, ये दो महीने पुराना है।
दो महीना।
नॉनवेज नाम है शॉर्ट में एनवीज, और डिस्क्रिप्शन में exact location जो है डाल देंगे। चलते हैं अंदर, सारा रेसिपी दिखाते हैं पाया का और फिर खाएंगे, स्वाद बताएंगे। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को एक ट्रेडिंग ऐप के बारे में बताना था, जिसे कि यूज़ करके आप घर के जो छोटे मोटे खर्च होते हैं उसे पूरा कर सकते हैं, जिसका कि नाम है बाइनोमो। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जैसे ही आप नीचे दिए हुए लिंक से इंस्टॉल कीजिएगा आपके डेमो अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा वन थाउजेंड डॉलर, जिसे यूज़ करके आप सीख सकते हैं कि ट्रेडिंग करना कैसे है। तो जल्दी से ऐप का इंटरफेस खोलते हैं और आपको सिखाते हैं कि ट्रेडिंग किया कैसे जाता है।
तो ये आप देख सकते हैं ये बिनोमो का इंटरफेस, और आप देख सकते हैं कि मेरे रियल अकाउंट में कितना पैसा है। साथ ही साथ आप जिस एसेट क्लास में चाहें उसमें ट्रेड कर सकते हैं। तो इनमें से कोई सा भी हम लोग एक सेलेक्ट करते हैं और ट्रेड करके दिखाते हैं कि ट्रेड करना कैसे है। तो ये चार्ट देखकर हमको लग रहा है ऐसा कि ये ऊपर जाने वाला, तो ऊपर का गेस करते हैं और देखते हैं कि आगे क्या होता है।
और ये हमारा गेस जो है बिल्कुल सही हुआ। और गाइस आप देख सकते हैं कि नौ हज़ार आठ सौ रुपये हमारे अकाउंट में आ चुके हैं। अब बहुत ईजिली आप इसे अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी भी पेमेंट मेथड को यूज़ करके। तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से इंस्टॉल कीजिए और वन थाउजेंड डॉलर फ्री में मिलेगा, उससे अपने ट्रेडिंग जर्नी शुरू कीजिए।
तो लोकेशन आपको और अच्छे से बता दें कि इधर देखिए राजेंद्र नगर पुल है। राजेंद्र नगर पुल से थोड़ा सा आप आगे बढ़ते हैं तो इधर आता है चाणक्य हॉस्पिटल और इसी हॉस्पिटल के बिल्कुल बगल में ही है ये, यही सारा सेटअप है। बाहर में इस तरह से बैठा के आपको खिलाया जाएगा खुली हवा में। और इधर जो है सादा खाना भी मिलता है, प्लस नॉनवेज का बहुत वैरायटीज़ है। सारा मेन्यू वगैरह आप चेक कर सकते हैं। लिट्टी भी है, लिट्टी चोखा हो गया, कढ़ी चावल भी है, मोमोज़ वगैरह भी है, प्लस चाइनीज़ ऑप्शन भी है। बट हम लोग तो आज मेन अपना फोकस रखे हुए हैं इस पाया लटपट पे और पाया शोरबा और Mutton nihari पे। यही तीन चीज़ खाने वाले हैं मेनली। और इधर भी आप सारा रेट्स वगैरह चेक कर सकते हैं। सादा खाना भी है, पचास रुपये में आपको मिलने वाला है वेज थाली। और इधर जो है Mutton nihari भी मिलने वाला है, एक पीस Mutton nihari, दो पीस लिट्टी और एक बाउल जो है वो पाया का शोरबा वन फोर्टी नाइन का। तो सारा रेट्स वगैरह आपके सामने है। अब चलते हैं अंदर जहां पर पाया बनने वाला है और देखा जाए कि पाया आखिर बनता कैसे है। अंदर जाने से पहले थोड़ा सा डिस्क्लेमर दे दे कि वो देखने में वियर्ड लग सकता है पाया।
तो सबसे पहले Mutton paya को इस तरह से आग में डाला जाता है और ऊपर का जो भी चीज़ है वो आग में डाल के जलाया जाता है। इस आग में इस तरह से क्यों डालते हैं सबसे पहले?
इसका टेस्ट लगता है और क्या करता है, पूरा इसमें जो ताकत है ना उसी इसी में रहता है।
अच्छा, तो हम लोग जो जैसे बाहर से जब घर में बनाते हैं तो बाहर से जब लाते हैं तो सब छिलवा के लाते हैं,
छिला जाने, हाँ छिलवा के लाते हो उसमें मज़ा ख़त्म हो जाता है।
मज़ा ख़त्म हो जाता है। नहीं, असली मज़ा जो है, असली जो इसका बेनिफिट सब है वो तभी है जब इस तरह से लिया जाए। तो कितनी देर तक इसको आग पे इस तरह से जलाते हैं?
बस पाँच से सात मिनट तक जलाएंगे, उसके बाद छीलेंगे इसको,
पाँच से सात मिनट जला के फिर ऊपर का जो है सब कुछ छील के हटाइएगा।
हटा हटा के उसके बाद धोएंगे थोड़ा सा पानी में, दो तीन पानी से।
अच्छा, ठीक है।
उसके बाद कुकर में चढ़ा के इसका जूस अलग निकालेंगे और पाया तैयार करेंगे।
हम्म, अच्छा, एक तरह का शोरबा बनाते हैं इसका।
हाँ, पाया शोरबा इसका नाम
तो इस तरह से बनता है ऑथेंटिक Mutton paya. सबसे पहले इस तरह से आग पे इसे पकाया जाता है दो से तीन मिनट के लिए। उसके बाद और पकाया इसलिए जाता है ताकि छीलने में इजी हो।
है बुआ, छीलो इसको।
एक बार जब पूरा ये इस तरह से आग पे पक जाएगा तो छीलने में आसान होता है, फिर आसानी से इसे छीला जा सकता है। दो पाया है इसमें, एक आगे वाला हो गया, एक पीछे वाला।
ये जो है
क्या पहचान है अगला पिछला का?
ये पहचान इसमें है कि आगे में पूरा नस कटा पूरा रहता है, पीछे वाला में आधा नस कटा रहता है।
अच्छा, यही पहचान है।
देखिए पाया तैयार हो रहा है, इसी तरह छिलाएगा, छिला कर फिर धुलाएगा,
हम्म अच्छा, इसका जो सारा ऊपर का जो बाल वगैरह वो जला दिए, अब इसको इस तरह से हटा रहे हैं।
जला दिए, हाँ, हटा रहे हैं।
छिल चुका है और अब इसे कुकर में डाला जाएगा। पहले दो तीन बार वॉश किया जाता है, उसके बाद इसे कुकर में सीटी लगाया जाएगा। अब ये गोड़ी जो है पानी के साथ कुकर में चढ़ने वाला है। और कितना सीटी लगाइएगा इसमें?
चार सीटी।
चार सीटी, पच्चीस मिनट के लिए लगभग।
हम्म हम्म बीस।
पच्चीस मिनट के लिए। कोई मसाला नहीं, बस ऐसे ही पानी में सिर्फ, और कुछ नहीं, नमक वमक कुछ नहीं।
हाँ नहीं, उसके बाद पड़ेगा, निकलेगा ना उसके बाद शोरबा बनेगा ना, उससे में पड़ेगा।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ हाँ ठीक है। तो अब मिलते हैं आप लोग से पच्चीस मिनट के बाद, जब ये पूरी तरह से पक जाए, शोरबा जब बन जाए। हमारा पाया था ये रेडी हो गया।
हाँ
एकदम अंदर में जो पानी डाले थे उसमें देख रहे हैं कि हम लोग पूरा तेल जैसा हो गया है वो। इसका जो शोरबा है वो तैयार हो चुका है।
तैयार हो चुका है।
तो सारा जो मतलब पाया का जूस है वो उसी शोरबा में नहीं। अब नेक्स्ट क्या करने वाले हैं?
अब इसको मसाला में लपटेंगे, इसमें नमक डालेंगे वो दिन
अच्छा, ये जो पाया है इसको मसाला में लपेटिएगा।
बगल में अंधेरा हो जाएगा।
और ये शोरबा क्या होगा?
शोरबा पिएगा,
अच्छा, ये पीने के लिए हो गया, सूप हो गया एक तरह से।
सूप हो गया।
तो अभी मतलब पी सकते हैं इसमें, या इसमें कुछ मसाला डालिएगा?
हाँ एकदम। हाँ नमक डालेंगे, गोलकी पाउडर डालेंगे,
अच्छा, तो डाल दीजिए फिर जल्दी से शोरबा का टेस्टिंग वेस्टिंग करते हैं। देखने में तो बड़ा सही लग रहा है। वापस से गैस पे चढ़ा दिया गया है इस शोरबा को, और इस शोरबा को हम लोग टेस्ट करने वाले हैं। थोड़ा सा गया नमक, और अभी तक कोई मसाला नहीं डाला गया। जो भी स्वाद होगा, अब तक का जो भी स्वाद होगा वो टोटली मटन के पाया का होगा। अब इसमें मसाला डाला जा रहा है। थोड़ा सा डाले गोल की, थोड़ा सा डाले नमक, और क्या क्या डालिएगा?
गोलकी पाउडर, वाइट पेपर डालेंगे,
White pepper. Next गया थोड़ा सा वाइट पेपर, और क्या डालिएगा इसमें?
बस हो गया।
बस तीन चीज़। अच्छा, और बाकी जो जो भी स्वाद रहेगा शोरबा का खुद का रहेगा।
हम्म हम्म
नेक्स्ट अब इधर हमारा बनने वाला है क्या? पाया लटपट।
पाया लग।
पाया लटपट। और ये जो है इनका प्याज का मसाला है ना, यही मसाला जाने वाला है इस पैन में।
हम्म हम्म
ये देखिए, इस मसाले में क्या क्या डालते हैं?
मसाला है, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्चा पाउडर, आदि लहसुन का पेस्ट है, मिर्चा का पेस्ट है।
जो भी इंडियन स्पाइसेस है, जीरा, धनिया, गोलकी, नमक, धनिया नहीं है।
धनिया नहीं है, धनिया नहीं है।
और अब ये जो पाया है ये जा रहा है इस मसाले में, और आज यहाँ हम लोग खाने वाले हैं पाया लटपट। नेक्स्ट गया थोड़ा सा नमक,
ये गोलकी पाउडर है,
अब जा रहा है थोड़ा सा गोलकी,
गरम मसाला,
ठीक है, गरम मसाला।
कस्तूरी मेथी है।
अच्छा, कसूरी मेथी,
हम्म
ये तो देखने में ही बहुत सही लग रहा है। ये आप लोग का स्पेशल डिश है यहाँ का। कितने देर तक बनाइएगा इसको?
बस हो गया तैयार।
हो गया रेडी? अच्छा, पाया तो पहले ही कुकर में बन चुका होगा, नहीं? अब करेंगे जल, अब कुछ नहीं डालना मसाला वसाला, बस ये तैयार हो चुका है खाने के लिए। जल्दी से करते हैं इसका टेस्टिंग।
तो इधर देखिए हमारा टेबल जो है वो सज चुका है, आ चुका है हमारे टेबल पर Mutton nihari. सबसे पहले ये देखिए, ये हो गया Mutton nihari, ये भी पाया का ही बनता है। नेक्स्ट ये हो गया जैसे कि खाने वाले जो देख के बहुत सही लग रहा है, ये हो गया इनका पाया लटपट। इसका प्राइस होता है नाइन्टी नाइन रुपीज़। बिल्कुल मेरे पीछे सारा प्राइस भी लिखा हुआ है, इधर देख सकते हैं, एक पीस लटपट का नाइन्टी नाइन। नेक्स्ट ये जो है ये शोरबा है, बिल्कुल पाया का जो जूस है क्या गाढ़ा सा है, ये देखिए बहुत सही। ये हो गया सिक्सटी नाइन रुपीज़ का, ये एक पीस का रेट है नाइन्टी नाइन। और जो निहारी है ये एक पीस इस तरह से मिलता नहीं है, ये पूरा पैकेज मिलता है वन फोर्टी नाइन का, जिसमें आपको मिलने वाला है एक पीस निहारी, दो पीस लिट्टी, एक जो शोरबा का ये बाउल है ये। तो ये हम लोग के लिए स्पेशली है, बट आप अगर आइएगा तो वन फोर्टी नाइन पे करके वो पूरा पैकेज जो है वो लेना होगा। तो इस पाया को हम लोग खाने वाले हैं गर्मा गर्म रोटी के साथ। पाँच रुपए का रोटी है, बहुत रीजनेबल सा रेट है रोटी का। बट उससे पहले इस शोरबा का टेस्टिंग करते हैं। तो शोरबा बहुत सही लग रहा है, ठंड में तो मज़ा आ जाता है इसे पी के। थोड़ा सा इसमें नींबू डालते हैं, बिल्कुल थोड़ा सा। अब करते हैं इसका टेस्टिंग। बहुत ही स्ट्रॉन्ग सा शोरबा है, इसमें आपको कोई बहुत मसाला वसाला का टेस्ट आएगा नहीं, बिल्कुल जो पाया का स्वाद होता है वही वाला स्वाद आने वाला है। तो और कोई बहुत फ्लेवरफुल नहीं लगने वाला ये, बिल्कुल जो पाया का स्वाद है वही स्वाद आएगा। तो बहुत गाढ़ा सा है, तो आप ठंड में इसे मेडिसिनल पर्पज़ के लिए पी सकते हैं। अब हम लोग ट्राई करने वाले हैं इस पाया को, वो लटपट पाया है, इसे ट्राई करने वाले हैं। एक पीस उठाते हैं, इसे अपने प्लेट में डालते हैं, थोड़ा सा जो है ये मसाला डालते हैं। अब इस लटपट सा पाया को ट्राई करते हैं रोटी के साथ। अब बिल्कुल देखिए सॉफ्ट सा एकदम अच्छे से पका हुआ, ये देखिए बहुत सही। तो कमेंट करके बताइए इस तरह से पाया बनते हुए, इस तरह से लटपट स्टाइल का पाया आप पहले कभी देखे हैं कि नहीं। हम्म ये बहुत सही। शोरबा हमको ऑनेस्टली थोड़ा ठीक ठाक सा लगा, कोई खास फ्लेवर इसमें आया नहीं, बस पाया कहीं जो टेस्ट है वो आ रहा था। और शायद ऑथेंटिक तरीके से शोरबा बनता भी ऐसा ही है। लेकिन जो पाया जो है, ये जो पाया लटपट है ये बहुत सही है, एकदम मसालेदार, मसाले का स्वाद आ रहा है और बहुत अच्छे से पाया पका हुआ। पाया को पकने में बहुत समय लगता है, परफेक्ट पका हुआ। हम्म
तो मेरा रिकमेंडेशन है कि अगर यहाँ आ रहे हैं, जो कि आपको आना चाहिए पाया खाने के लिए स्पेशली, अगर अगर पाया खाने के शौकीन है, मटन खाने के शौकीन है तो आइए और ये जो पाया लटपट है इसे लीजिए, इसका टेस्टिंग कीजिए और अपना एक्सपीरियंस बताइए। ये जो निहारी है इसमें क्या होता है कि चीज़ वही होता है, हल्का सा ग्रेवी होता है। तो अगर आपको कड़ी वाला कुछ खाना है, चावल के साथ खाना है तो आप ये ले सकते हैं, और आपको अगर ड्राई लटपट मसालेदार खाना है, मेरा रिकमेंडेशन जो है वो यही रहेगा।
तो ये लीजिए ये।
तो बहुत सही सा स्वाद है। कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा। लास्ट बाइट लेते हैं, वीडियो को करते हैं ख़त्म। Thank you so much. वाह।